Hello my friends, welcome back to our channel. इस वीडियो में हम लिखने वाले हैं vishwa jansankhya diwas पर 250 शब्दों में निबंध। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए दोस्तों, चलिए लिखना शुरू करते हैं। निबंध vishwa jansankhya diwas. प्रस्तावना। वैश्विक जनसंख्या मुद्दों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए प्रत्येक वर्ष 11 जुलाई को vishwa jansankhya diwas मनाया जाता है। यह दुनिया भर में बढ़ती जनसंख्या से जुड़ी चुनौतियों पर चर्चा करने के लिए एक मंच के रूप में कार्य करता है। घोषणा। संयुक्त राष्ट्र ने जनसंख्या संबंधी चिंताओं को दूर करने के लिए उन्नीस सौ नवासी में vishwa jansankhya diwas कार्यक्रम की स्थापना की थी। अधिक जनसंख्या की चुनौती। पिछले कुछ शताब्दियों में विश्व की जनसंख्या लगातार बढ़ रही है। अत्यधिक जनसंख्या पर्यावरण, अर्थव्यवस्था, स्वास्थ्य और सामाजिक स्थिरता सहित मानव जीवन के विभिन्न पहलुओं को प्रभावित करता है। यह गरीबी, असमानता और बीमारियों के प्रसार को भी बढ़ाता है। परिवार नियोजन और स्वास्थ्य। परिवार नियोजन जनसंख्या वृद्धि के प्रबंधन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। परिवार नियोजन कार्यक्रमों से मातृ एवं शिशु स्वास्थ्य में सुधार, गरीबी दर में कमी और शैक्षिक अवसरों में वृद्धि होती है। शिक्षा और सशक्तिकरण। बढ़ती जनसंख्या चुनौतियों से निपटने में शिक्षा एक मूलभूत कारक है। यह व्यक्तियों को उचित निर्णय लेने के लिए आवश्यक ज्ञान, कौशल और महत्वपूर्ण सोच क्षमताओं से सुसज्जित करता है। असमानता और गरीबी। असमानता और गरीबी दोनों ही अधिक जनसंख्या के कारण और परिणाम हैं। सतत विकास हासिल करने और जनसंख्या वृद्धि के प्रबंधन के लिए गरीबी उन्मूलन और असमानता को कम करना बहुत आवश्यक है। निष्कर्ष। vishwa jansankhya diwas बढ़ती आबादी द्वारा उत्पन्न चुनौतियों का जायजा लेने और सतत विकास को बढ़ावा देने वाले समाधानों का पता लगाने के लिए एक वैश्विक अनुस्मारक के रूप में कार्य करता है। शिक्षा, प्रजनन स्वास्थ्य सेवाओं और गरीबी उन्मूलन प्रयासों में निवेश करके हम एक ऐसी दुनिया बना सकते हैं जहां हर किसी को आगे बढ़ने का अवसर मिले। तो दोस्तों, अगर यह वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।